हेले विल्कॉम टू माई चैनल हाइवेगाइड आज हम इस शेशन में चर्चा करेंगे कि जो टैंडम डूलर है उसकी कैपसिटी बिटमस वर्क के लिए कैसे निकाली जाती है टूलर का प्रोड़क्शन निकालने के लिए हमारे पास थार्मूला है प्रोड़क्शन इसके लिए इन्टू डव्लू इन्टू वी इन्टू एच इन्टू दी इन्टू 1,000 डिवाइड़ बाई एन टन पर आवर इसमें सी क्या है सी एक कॉंस्टेंट है जो 0.5 से 0.6 तक होता है मेरा रेक्मेंडेशन है कि आप 0.5 हील दीजेगा डबलू क्या है width of the roller in meter है चनली रोलर की width 1.7 meter होती है V is equal to speed of roller km per hour H thickness of the mix in meter after compaction और D bitmus mix density in ton per meter cube और N क्या है number of passes है अब इसको हम एक्जांपिल के तौर पर आगे देखते हैं आएए एक एक्जांपिल भी देख लेकते हैं तो एक्जांपिल है हमारा और ये what is the estimated production rate of a tender roller with a width of 1.7 meter the following information was obtained from a site trial of the highway project compacted lip thickness 75 mm है और उसकी speed है फाइब किलो मिटर पर आवर नमबर आप पास उसमें 6 लग रहे है और एक कॉंस्टेंट टेक्टर है जिसको हमने एजून किया हुआ है 0.5 वीथ आप दी रोलर 1.7 मिटर है और देश्टी आप मिक्स 2.36 टन पर मीटर क्यूब है यह सारे जो हमें दिये गए हैं और जो वैल्यू में साइट चाहिए है हमें क्या करना है हमारे पास फार्मूला है प्रोडक्शन इसकल टू CWVHD 2000 divided by N टन पर आपर इसमें हमारे पास जो सारी वैल्यू है उसको हम रखते हैं तो C इसकल टू.5 है और W इसकल टू.1.7 है और V इसकल टू.5 है और H इसकल टू.075 है और D हमारा 2.36 है इसको कारनूले में रखने के बाद जह हम कल्लेट करते हैं तो हमारा आता है 125.34 टन पर अवर और यह बहुत इजी है आपके बहुत काम हैगा साइट पे बहुत हैंडी है अगर इस फार्मले से हमने जो आउटपूट निकाल ला है इससे हमें यह पता लगता है कि अगर मालीजे हम 200 टन पर अवर कर रहे हैं या 500 टन पर अवर कर रहे हैं तो हमको दो रूलर की जरूबत पढ़ेगे तो आसा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा समझ में आ गया होगा मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो जरूर लाइक करिए और जिन लोगों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब ने किया है उसको सब्सक्राइब करिए आगे भी हम साइट की बहुत से चीजें जो प्रेटकल में काम आती हैं हम आपको बताएंगे थेंक यू फर वाचिंग माई वीडियो